हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो गाइज आज दोपहर से अपना ब्लॉग स्टार्ट किया है, तो आप सभी को गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। और आज आप देख रहे हो हस्बैंड जी को घर पे, तो हस्बैंड जी की तबीयत सही नहीं लग रहा था, तो हस्बैंड जी आज ऑफिस नहीं गए हैं, तो घर पे है। और रियान स्कूल से आ गया है और दोपहर का लंच वगैरह करने के बाद मैंने वीडियो स्टार्ट किया है। तो गाइस आज ना मीशो से एक सूट आया, मैंने इसको ऑर्डर दिया था, हस्बैंड जी ने खरीद के दिया, मतलब हस्बैंड जी ने ही पैसे दिया और मैंने ऑर्डर किया था। बट ना ये सूट मैंने पहना है तो मेरे ऊपर अच्छा लग रहा है कि नहीं, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। तो अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं इसको चेंज कर लूँगी। तो मैं इसका पूरा फुल लुक आपको दिखाऊंगी सूट का। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरे ऊपर अच्छा लग रहा है कि नहीं ये सूट। तो ये पर्पल कलर का सूट है और इसका जो वर्क है आप देख सकते हो ऐसा है कुछ। और पूरा फुल लुक आपको अभी दिखाती हूँ, हस्बैंड जी को बोलती हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो गाइस देखिए ये पर्पल कलर का सूट है और इसका वर्क आप देख सकते हो। तो मेरे ऊपर ये सूट कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोग बोलोगे ना कि हाँ मेरे ऊपर अच्छा लग रहा है तो मैं इसको चेंज नहीं करूंगी, और अगर बोलोगे कि मेरे ऊपर अच्छा नहीं लग रहा है ये सूट तो मैं इसको चेंज कर लूंगी। तो गाइस आप लोगों का कमेंट की मैं बेसब्री से इंतज़ार करूंगी, तो आप लोग ज़रूर बताना। और ये देखिए, तो शादी से पहले ना मैं पर्पल कलर का सूट ऐसे टी शर्ट वगैरह बहुत पहनती थी, और शादी के बाद पहली बार मंगाई हूँ पर्पल कलर का। तो हस्बैंड जी भी कह रहे थे कि अच्छा मुझे ना अंदर से विश्वास नहीं हो रहा है कि मेरे ऊपर अच्छा लग रहा है। तो आपने सूट का पूरा लुक तो देख लिया, तो ज़रूर बताना कमेंट करके। और ये देखिए हस्बैंड जी देख रहे हैं मूवी, अपने मूवी में बिजी है। और रियान दिखाती हूँ, रियान तो स्कूल से आने के बाद उसको खिला दिया था, तो रियान सो रहा है इस रूम में, तो अभी उठेगा और फिर ट्यूशन पढ़ेगा। ये देखिएगा इस रियान, रियान रियान उठो बेटा, ट्यूशन पढ़ना है, उठ जाओ। गाइस तो मैंने ड्रेस चेंज करके मैं नीचे आ गई थी और शाम का झाड़ू लगा लिया है, चाय मैंने चढ़ा दिया है चाय बनने के लिए। और आज थर्सडे है तो थर्सडे का पूजा दूंगी, तो उसी तैयारी यहाँ पे मैंने किया है। तो बर्तन सारा यहाँ पे धो लिया और ये देखिए फूल खरीद के लेके आई हूँ मैं, तो अभी जो है मैं पूजा दूंगी। तो ये देखिए गाइस मैंने पूजा दे दिया है आज थर्सडे का। और यहाँ तो देखिए गाइस हस्बैंड जी शाम के टाइम लेके आए पकोड़े, कितने सारे पकोड़े। ये कौन कौन से पकोड़े हैं हस्बैंड जी?
प्याज के हैं, पालक के हैं, मिर्च के हैं और दाल के भी है, मूंग दाल के।
अच्छा, देख के तो टेस्टी लग रहा है।
हम्म
अभी चाय लेके आती हूँ, चाय के साथ खाएंगे तो मज़ा आएगा।
हम्म
और
काफी यम्मी है।
देखिए गाइस मैं चाय लेके आ गई हूँ और ये रहा रियान का दूध।
यहाँ पे देखिए खुशबू पढ़ा रही है रियान को। तो ये देखिए गाइस रियान पढ़ रहा है। तो ये बदमाशी ज़्यादा करता है। खुशबू को जो है लाड दिखाता है ज़्यादा। दिखाऊँ नहीं? फ्रेंड्स को नहीं दिखाऊँ? अच्छा चलो ठीक है नहीं दिखा रही।
बैठो।
अब तुम थोड़ा सा बोल दो खुशबू कुछ।
नहीं रहने।
<laughs> खुशबू तो शर्माई गई रे। सच में गाइस बहुत टेस्टी है पकौड़े। चाय के साथ तो और मज़ा आया। क्या हुआ?
इससे आगे गाइस मैं आपके साथ शेयर करूंगी शादी का ब्लॉग। तो ये शादी का ब्लॉग ना काफ़ी दिन पहले का है, बट मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई हूँ। तो आज मैंने सोचा कि इसी वीडियो के साथ आपके साथ शेयर करती हूँ ये ब्लॉग। तो ये ना हमारे घर के पास एक ननद है, उनकी शादी थी, तो हम लोग सब गए थे घर से। और मेरी छोटी ननद की शादी हुई थी नई नई, तो उनको भी इनवाइट किया था, मेरी बड़ी ननद को भी इनवाइट किया था। तो हम सारे फैमिली एक साथ गए थे शादी में और वहाँ पे जाके खूब इंजॉय किया, डांस किया, खाया पिया। तो ये देखिए मेरी बड़ी ननद और वहाँ पे मेरी छोटी ननद है और तापस भी है, खुशबू भी है। तो सबको ही जो है इनवाइट किया था। तो ये देखिए सब जो है डांस कर रहे हैं और नई नई कपल, तो ये लोग डांस कर रहे थे, सब जो ही नहीं देख रहे थे, तो अच्छा भी लग रहा था। इधर देखिए शादी का डेकोरेशन भी बहुत ही अच्छा किया था और इधर सरस्वती दीदी बहुत ही प्यारी लग रही थी और तापस तो डांस में मगन है। अभी गाइस आप लोग मेरा डांस देखिए।
आजा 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 ओ मेरी लाली मानूला दिवाली ऊंची पूरी कल की बाजार।
तो पहाड़ी गाने में ना गाइस डांस करने में बहुत मज़ा आता है, बहुत ही सिंपल डांस रहता है और एक ही स्टेप में मस्त कर लो डांस, तो मुझे तो बहुत मज़ा आता है। और वैसे मुझे उतना अच्छा डांस करना तो नहीं आता है, लेकिन जितना भी कर लेती हूँ सब कहते हैं अच्छा कर लेती हो। और शादी से पहले मैं कभी गाइस पता है डीजे में जाके डांस की ही नहीं थी, शादी के बाद ही जो है डांस कर रही हूँ मैं। तो जितना भी करती हूँ सब कहते हैं अच्छा कर लेती हूँ। और ये देखिए पूजा पूजा भी गई है डांस करने के लिए। पूजा को तो वैसे आता है डांस करना, खुशबू तो डांस में मगन रहती है। और अब सब हम लोग जा रहे हैं दूल्हा दुल्हन से मिलने के लिए। तो पीछे मेरी ननद आ रही है, तापस आ रही है, छाती भी है ये देखिए। और आगे जो है मेरी छोटी ननद चल रही है दूल्हा दुल्हन से मिलने के लिए। तो चलिए हम भी चलते हैं, दूल्हा दुल्हन से मिलते हैं गाइस। और ये देखिए बंगाली दूल्हा और ये बंगाली दुल्हन। सो दूल्हा दुल्हन तो बहुत ही प्यारे लग रहे थे गाइस। और अभी जो है तापस और काजल बहन जो है अभी फ़ोटो खींचने जाएंगे और मैं इनका फ़ोटो भी खींच रही, साथ में वीडियो भी बना रही थी। तो मेरी छोटी ननद की ना एक तरफ से फ्रेंड भी है, एक साथ पढ़े लिख के बड़े हुए हैं ये लोग, तो अच्छे हैं। और अभी हम लोग जाएंगे खाना खाने के लिए। और यहाँ पे देखिए सब्जी से डेकोरेशन किया है, बहुत ही सुंदर लग रहा था। लौकी से देखिए ऐसे पक्षी बना दिया है।
और यहाँ पे सब्ज़ी से डेकोरेशन किया तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा। मेरी शादी के टाइम भी ऐसे सब्ज़ी से डेकोरेशन किया था। तो अभी जो है प्लेट लगा रही हूँ तो दो प्लेट एक ही साथ ही लगा रही थी, एक मेरी ननद का, एक मेरा। तो ये देखिए तो क्या क्या आइटम है खाने में वो भी मैं आपको बता ही देती हूँ। साथ ही साथ दाल है, राइस है, सलाद लिया है मैंने और ये छोले की सब्ज़ी, मिक्स सब्ज़ी, चाप, फिर मटर पनीर की सब्ज़ी और फिर आगे जो है चिकन भी था गाइस। तो खाना तो बहुत ही टेस्टी था। फिर हम लोग बैठ के खाना खाए आराम।
भैया अगर देना है तो हड्डी वाला एक पीस दे दो, ज़्यादा नहीं चाहिए। हाँ थैंक यू। ये ये इधर इधर ये वाला। नहीं इधर इधर मटन। हाँ ये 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 देखो हड्डी वाला ये मैं कौन है? हाँ। जो हड्डी पसंद करते हैं ना उसे दूर से ही दिख जाता है हड्डी।
सो ये देखिए गाइस, रियान ने भी प्लेट लिया है तो रियान भी प्लेट में खाएगा। तो उसके भैया को देख के ना उसने जिद किया कि मम्मा मुझे भी प्लेट में खाना है, अयंग भैया भी प्लेट में खा रहे हैं। तो हम लोगों ने खाना वाना खा लिया है, अभी हम लोग जाएंगे घर। तो घर जाने से पहले बच्चों लोगों ने यहाँ से गुब्बारे ख़रीदे और फिर हम लोग घर चले। तो सो गाइस, तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। तो ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और शेयर भी ज़रूर करना, और न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. फिर मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय।